हलो एवरिवन, वेलकम टो स्टुडी नेटिक मैं हूँ पूजा मैता और आज यहाँ पर मैं पढ़ा रही हूँ क्लास 12 की एकाउंट्स के प्रीवियस एर के कोशिंस आपके एक्जाम बहुत ही जादा नियर हैं अब आपको पुराने कोशिंस देखने की जरौत है जो एक्जाम में आये हैं और उन्हें रिवाइस करने की जरौत है तो हम यहाँ पर आज करने वाले हैं डेट आप दा पार्टनर के कोशिंस उससे पहले के जो चैप्टर से उनके भी मैं पीवाइक्यूस करा चुकी हूँ यदि आपको देखना हो तो मेरी प्लेलिस्ट में चले जाना वहाँ पर सब ही वीडियोज अप्लोडेड हैं तो जरूर देखिए और जरूर प्रैक्टिस कीजिए आज यहाँ पर जो मैं बताने वाली हूँ वो है 6 marks के कोशिं 4 marks के कोशिं भी death of the partner के मैं बता चुकी हूँ आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी 6 marks के कोशिं तो स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी जरूर शेयर करना और इसी तरह से मुझे मोटिवेट करना चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहला कोशिं देख लेते हैं कोशिं नमबर वन क्या कह रहा है कोशिं नमबर वन देखो गिर्जा सबसे पहले तो मैं बताती हूँ ये 2019 में ये कोशिं आया था और ये जो कोशिं था वो 6 मार्क्स का था तो आप इस कोशिं को पढ़ लेते हैं I hope आपको दिख रहा होगा नहीं तो मैं इसको थोड़ा सा बढ़ा कर देती हूँ ताकि आपको कोशिं को देखने में आसानी हूँ ची के दिख रहा है है हाँ हाँ चलो क्या बोल रहा है ये ये बोल रहा है गिर्जा यतिन और जुबिन वर पार्टनर शेरिंग प्रॉफित इंदा रेशो इस 5 इस तो 3 इस तो 2 जुबिन डाइट ऑन 1st August 2015 अमांट डू तो जुबिन एग्जेकुटर आफ्टर ओल अजस्मेंट वस 90,300 दा एग्जेकुटर वस पेड 10,300 इन कैश इमेडियेटल एंड बैलन्स तो इक्वल एन्नुल इंस्टॉल्मेंट है ना इस आप से ठीके 2027 तर आप यहां पर 31st March accounting year है जहां पर जुबिन का एग्जेकुटर एकाउंट को क्लोस करना है जब तक उसे पेड नहीं कर दिया जाता क्लीया है आप चलिए इसके question को देख लेते हैं हम क्या है यहां पर सबसे पहले तो मुझे बनाना होगा जुबिन के एग्जेकुटर का एकाउंट तो मैं यहां पर लिखूँगी जुबिन dib account क्योंकि पहले मैंने उसको पैसा दिया है इसलिए मैं उसका पहले account बनाऊंगी और उसको जितना पैसा दिया है उसका हिसाब कर दूँगी क्योंकि देखो आप थोड़ा तो दे ही रहे हो ना तो यहाँ पर हम जुबिन का executor account बनाएंगे यहाँ पर आप सबसे पहले लिखिए particulars amount यह तो आता ही है आपको particulars amount ठीक है सबसे पहले कितना दिया उसको तुरंथ ही कितना दे दिया 10,300 तो यहाँ पर हम क्या करेंगे यहाँ पर लिख देंगे हम सबसे पहले उसका जो balance था उसे लिखेंगे by balance brought down जो उपर से हम नीचे लाए 90,300 ठीक है न टोटल देना था 90,300 बर दे दिया उसको तुरंथ ही to cash account कितना दे दिया इसको हमने तुरंथ ही 10,300 और balance बचा to balance carried down 80,000 और यहाँ पर इनका total लिख देंगे आप यहाँ पर इस question में एक चीज का आपको ध्यान रखना है कि इस question में आपको date का भी column बनाना है जो मैंने नहीं बनाया है पर आपको ध्यान से इस question में date का column बनाना है क्योंकि date ही आपको explain करनी पड़ेगी ठीक है ना आपने किस date पर यह payment किया है उसको भी आपको बताना होगा तो मैं यहाँ पर date का column add कर देती हूं लेकिन आपको starting से ही बनाना है तो सबसे पहले यहाँ पर 2015 में 1st August को उसकी date हुई वो 1st August को ही तुरंट payment कर दिया गया तो यहाँ पर सब दूर 1st August ही आएगा ठीक है जिस time उसकी death हुई उसी समय उसको payment कर दिया गया किसको Zubin के executor को अब हम यहाँ पर बनाएंगे Zubin का loan account क्यों क्योंकि बाद में बचा हुआ जो है दो installment में payment किया गया साथ ही साथ कितना interest था interest था 6% तो मैं यहाँ पर बनाऊंगी Zubin executor loan account चीक है तो सबसे पहले आप अच्छे से थोड़ा सा बड़ा बनाएंगे हम क्योंकि यह दो साल का बनाना है तो यहाँ पर हम Zubin के executor का loan account बनाते है यहाँ पर भी आपको ध्यान रखना है बच्चो एक date का column देना है वो तो यह अच्छा है कि board बड़ा है तो हम कितने ही column बहुत easily बना सकते हैं और कितने ही column को हम इदर खिसका भी सकते हैं चीके ना तो यहाँ पर हमने कर दिया पूरा loan account के लिए बना दिया सबसे पहले तो हम क्या करेंगे जो balance है यहाँ पर आप लिखिएगा date particulars मैं बार बार आपको हर question में कहती हूँ कि presentation अच्छा होना चाहिए कोई भी चीज को छोड़ना नहीं है क्योंकि हम जब daily practice करते हैं तो हम इतनी सारी चीज़े नहीं लिखते हैं या handwriting का ध्यान नहीं रखते लेकिन एक्जाम में आपको handwriting का specially ध्यान रखना है 2015 कब death हुई है उसकी अगस्त वन को जुबिन एक्जीक्यूटर एक काउंट ठीक है 80,000 लिख दिया अब यहाँ पर उसको कब तक का पहले साल 2015 में उसकी death हुई है 2015 में 1 अगस्त को उसकी death हुई है 1 अगस्त से लेके 31st मार्च तक का भी हमें उसे interest देना होगा तो हम यहाँ पर लिख देंगे by interest account कब 2016 31st मार्च तक का कितना 80,000 का 6% ठीक है 6% और कितने मंद का 8 मंद का क्योंकि 1st अगस्त से 31st मार्च तक 8 मंद होते है तो 8 मंद का जब आप यह calculation करेंगे तो यहाँ पर आजाएगा 3,2,0 और यहाँ पर हम 2016 में 31st मार्च करके by to balance carried down जब हम आगे ले जाते हैं तो carried down लिखते हैं कितना total करो 8,3,2,0 यहाँ पर भी 8,3,2,0 8,3,2,0 ठीक है अब इस balance को हम नीचे लाएंगे तो अब हम क्या लिखेंगे 2016 1st अपरेल कितना लिखे आए by balance brought down कितना है 8,3,2,0 अब यहाँ पर तो मुझे 2016 1st अपरेल से 2017 31st मार्च तक करना है तो यहाँ पर मैं लिख दूँगी 2017 31st मार्च by interest recount ठीक है कितना हो गया 8,3,2,0 इसका 6% कितना निकालेंगे पूरे साल का 4,992 ठीक है कैलकुलेटर से आप करिएगा 4,992 आप क्या करूंगी यहाँ पर ध्यान रखिए यह चीज थोड़ा सा ध्यान से समझेए कि पहली installment अब उसको 2016 में देनी है कितने की होगी पहली installment पहली installment होगी उसकी 40,000 की क्योंकि 80,000 देना था पहली installment 40,000 लेकिन 40,000 देने के साथ साथ और क्या देना रहेगा उसको जो interest है वो भी देना पड़ेगा तो जब हम payment करेंगे तो यहाँ लिखेंगे 2 cash account और कब कर रहे हम payment हम payment कर रहे है 2017 31st March को ठीक है तो यहाँ पर जब हम payment करेंगे तो यहाँ पर आ जाईगी हमारी 40,000 की first installment उसके बाद जो मेरा interest है उपर का 3,2,0 and प्लस यह वाला interest 4,992 यह मुझे उसको सब payment करना पड़ेगा तो जब मैं यह plus करूंगी तीनों को तो 40,000 प्लस 3,2,0 प्लस 4,992 तो यहाँ पर मेरे पास आजाएगा 48,192 तो इस तरीके से क्या होगा हम payment करेंगे अब इसमें हम मैं इसमें से minus करूंगी किसमें से 8,3,2,0 minus 4,992 तो यहाँ पर मेरे पास 40,000 का और balance बच जाएगा ठीके ना 40,000 का और balance बच जाएगा जो मुझे उसे अगले साल देना है तो यहाँ पर total आजाएगा 88,192 और यहाँ पर भी 88,192 clear हो गया ना चलिए clear हो गया अब क्या करेंगे अब हम आएँगे 2016 से 2017 में तो यह हम balance करेंगे भी 40,000 और देना बचा है तो यहाँ पर लिखा नहीं मैंने 2 balance ठीक है और यहाँ पर 2 balance carried down 31st March ठीक है आप यह उपर से लिकर आएँगे by balance brought down ठीक है कब का balance है यह 1st April 2017 का कितना आएगा यह 40,000 अब इस पर भी interest लगाएँगे by interest on जो भी अपना है by interest ही लिख लो by interest account 40,000 का 6% 2400 तो यहाँ पर 42400 और फिर उसको 2018 में पूरा payment कर देंगे 31st March को to cash account कितना 40,000 यह और interest सहे तो यहाँ पर 42400 क्लियर हो गई बात तो इस तरीके का question पूछा गया है अभी 3-4 साल पहले ही पूछा गया है पैटन थोड़ा सा चेंज हुआ है 4-5 सालों में तो 4-5 सालों के question जरूर देखना है अब 2019 के बाद हम एक question देख लेते हैं जो कब पूछा गया है 2018 तो देखते है question number second क्या बोल रहा है यह प्रणव, करण और रहीम तीन पार्टनर है क्या नाम है तीनों का प्रणव, करण और रहीम वर पार्टनर इन फर्म शेरिंग इन रेशो प्रॉफित और लॉस इन रेशो 2-2-1 31st मार्च 2017 देख बैलेंशीट दी हुई है करण की डेथ हो गई 12 जून 2017 में करण की डेथ हो गई 2017 में अब पार्टनर्शीप डीट के अकॉर्डिंग क्या बनाना है बैलेंस उसका कैपिटल अकाउंट का इंटरेस्ट और कैपिटल 12 परसंट पर है नव शेर ऑफ गुडविल निकालना है गुडविल ऑफ दा फर्म ऑफ करंट डेथ यहां पर हमें के कैपिटल अकाउंट को बनाना है और उसके रिप्रेजंटेटिव को भी कितना पैसा मिलेगा उसे बताना है तो चलो करते हैं इस question को सबसे पहले तो देखो एक चीज का calculation यहां पर बहुत ध्यान से करते हैं किस चीज का calculation ध्यान से करना है अभी तक जब भी death हुई है किसी partner की question के according तो हमेशा एक तारीक कोई death होती है लिकिन ऐसा possible तो नहीं death तो कभी भी हो सकती है mid of the month में कभी भी हो सकती तो वही इस question में बताया गया है कि जो death हुई है वो 12th June को हुई है ठीके कभ हुई है 12th June अब क्या करेंगे यह 12th June को जो death हुई है हमारा जो year होता है वो 31st March को खतम हो जाता है तो आप 1st April फिर 1st मई और 1st to 12th June ठीके तो April में कितने मन्द होते हैं April में होते हैं 30 मन्द मई में होते हैं 31 मन्द और इसके 12 days ठीके न इतने दिन का हमें उसे हिसाब किताब करना है तो यहाँ पर हमारा आगया 73 अब 73 days के उसका हिसाब किताब करना है उसका पैसा देना है लेकिन total days कितने होते हैं क्योंकि आप जब सिर्फ मन्द का करते हो तो divided by 12 करते हो जैसे 4 मन्द कर दिया तो divided by 12 कर दिया लेकिन यहाँ पर 73 days दिये हैं तो आप जब days के साब से calculation कर रहे हो तो आपको यहाँ पर divided by 365 करना पड़ेगा तो आपको यह चीज को ध्यान रखना है जब mid of the month की date दी होती है ठीक है बस वही चीज इसमें अलग है बाकी कुछ भी ऐसा अलग नहीं है लेकिन इस pattern का question एक दो बार और पूछा गया है तो इसको करना बहुत ही ज़ादा जरूरी था अब हम इस question को करते हैं solution करते हैं सबसे पहले करन का capital account बनाएंगे चलिए बनाईए मेरे साथ करन capital account ठीक है आप चाहें तो date दे सकते हैं exam में दे देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि यहाँ तो चल जाता है हम practice कर रहे हैं लेकिन ज़्यादी हम exam में proper format बनाते हैं तो अच्छा रहता है अब बाकी चीज़ आप लिखिएगा सबसे पहले यहाँ पर उसका जो capital का balance है कितना दिया है current का 2 lakh तो हम 2 lakh लिखेंगे कहाँ पर यहाँ पर तो by balance brought down तो यहाँ balance कब लेकर आए हम यह कब बना रहे हैं जब उसकी death हुई है 12 June को 12 June को death हुई ना उसकी तो 2 lakh हम balance लेकर आए balance लिखा फिर by interest on capital चीज़ आप interest on capital कैसे निकालोगे उसका 12 June तक का यहाँ पर interest on capital कितना देने की बात हो रही थी 12% दिया है ना यह 12% 12% देने की बात हो रही थी तो आप क्या करोगे यहाँ पर 2 lakh का 12% लेकिन कितने दिन का देंगे हम देंगे 73 days का 365 के साब से यदि month होते तो हम month ले लेते लेकिन यहाँ पर month नहीं है यहाँ पर days है आप यह सारा calculation करेंगे तो आएगा 4800 चलो अब इसके बात देखते हैं इसके बात क्या दिया हुआ है Goodwill के बारे में दिया है कि Goodwill of the firm of current death was valued 60,000 मतलब क्या है उसकी Goodwill कितनी है फर्म की 60,000 तो अब उसको current का portion कितना है तो यहाँ पर मैं working note में आप भी अलग से बनाईएगा working note आप चाहें तो यह वाला भी working note में कर सकते थे तो कितनी है Goodwill of firm 60,000 and death हुई है किसकी current की current ratio 60,000 का 2 by 5 तो उसका कितना भाग है 24,000 अब यह 24,000 को पूरा कौन करेंगे बचे हुए partner क्या नाम था बचे हुए partner का प्रणव and रहीन तो प्रणव कितना देगा प्रणव and रहीन इनका भी 2 is to 1 ratio बचा क्योंकि ratio कितना था 2 is to 2 is to 1 था यह चला गया था 2 is to 1 ratio बचा तो प्रणव कितना देगा 24,000 का 2 by 3 और यह 24,000 का 1 by 3 तो जब आप इनका calculation करेंगे तो करिए यहाँ पर 24,000 इन्टू 2 by 3 16,000 और यहाँ पर हम minus ही कर लेते हैं direct तो यहाँ पर 8,000 तो मैं यहाँ क्या लिखूंगे इसके capital account में यह दोनों जो देंगे क्या लिखेंगे प्रणव capital account and रहीम प्रेकेट capital account प्रणव capital account and by रहीम capital account 16,000 and 8,000 क्लियर हो रही है ना यहाँ तक की बात चलिए ठीक है अब एक चीज और है क्या general reserve कितना है general reserve देखो general reserve है 1,50,000 उसका share कितना है 1,50,000 का 2 by 5 करो 1,50,000 का into 2 by 5 तो यहाँ पर आगया 60,000 clear हो गया यह चलिए clear हो गया अब इसके बाद यहाँ पर देखो एक चीज और लिखे हुई है त्यान से देखो थोड़ा सा बड़ा कर देती हूँ क्या लिखा हुआ है कि जो profit है firm का वो 5,000 है ठीक है ना calculate the last year profit the profit of the firm year यहाँ पर इसको थोड़ा से यहीं पर बड़ा देती हूँ एक चीज और आ रही है by P&L suspense account अब कितना है 5,000 है उसका portion उसका कितना देना है हमको कितना ratio है 2 by 5 into 73 divided by 3 65 तो करो यह calculation करो जब हम यह calculation करेंगे तो आएगा 40,000 ठीक है कितना आएगा 40,000 अब चलो इन सब को plus कर लो जब हम plus करेंगे तो वो किसके account में चला जाएगा करन के executor account में 2 leg plus 4800 plus 16,000 plus 8,000 plus 60,000 plus 40,000 तो यहाँ पर आगया 3, 2, 8, 0 और इतना उसको देना है हमें ठीक है तो यहाँ पर में लिख दूँगी टू करन एक्जीक्यूटर एककाउंट चीक है 3, 2, 8, 00 और यहाँ पर भी यही date आएगी 2017, 12th June चीक है बस इस तरीके का यह question था easy था ना आप बिल्कुल अच्छे से बनाएगा उपर नीचे नहीं करना है हमें clear हो गई अब चलिए एक question देखते हैं और question number 3 चलो क्या आप ओल रहा है on 1st January 2008 Uday Kushal entered in a partnership firm with fixed capital 7 lakh and 3 lakh respectively they were doing good business and were interested in its expansion but could not have but could not do the same because the lack of capital मतलब यह दो partner है Uday और Kushal यह दोनों की capital है 7 lakh and 3 lakh और इनका business अच्छा चल रहा है लेकिन वो अपने business को बढ़ाना चाहते है लेकिन उनके पास पैसे नहीं है तो वो क्या करते हैं जादा capital के लिए अपने एक partner Govind को और enter कर देते हैं अब Govind कितनी capital लेकर आता है Govind लेकर आता है 10 lakh की capital ठीक है as capital and the new profit sharing ratio decide होता है उन तीनों के बीच कितना 3, 2, 5 तीन लोग हैं उनके बीच कितना decide होता है 3 is to 2 is to 5 फिर क्या होता है 2012 में एक नया partner आ जाता है हरी ठीक है चार partner हो गए कौन कौन होता है उदै कुशाल फिर कौन आया गोविन और फिर एक और हरी है ना फिर हरी को भी enter करते हैं जो 8 lakh capital लाता है और उसको ये लोग देते हैं 1 tenth of share profit में से अब which he acquire equally जो वो क्या करता है जो 1 tenth of share तीनों से equally 1 third किस से उदै से 1 third कुशाल से और 1 third गोविन से तीनों से equally लेता है on 1st April 2014 गोविन डाइट गोविन की death हो जाती है किसकी death हो रही है गोविन की death हो जाती है और उसका share जो होता है वो उदै हरी equally मतलब ये जब इसकी death हो रही है तो ये उदै और ये हरी ये दोनों क्या करते है उसका share ले लेते है आप यहाँ पर तीन पॉइंट दिये हुए है समझ में आगया ना question तो मैंने अच्छे से explain कर दिया यहाँ पर तीन पॉइंट दिये है जब गोविन का admission हुआ तब उदै और कुशाल ने कितना sacrifice किया ये बताना है बताना है जब हरी का admission हुआ था बहुत सारी चीज़े बतानी है 2015 में ये question आया था इसमें कुछ निकालना नहीं है बस profit sharing ratio बताने है तो चलिए हम इसको करते है सबसे पहले हम sacrificing ratio निकालते है चलिए sacrificing ratio किसका निकालना है उदै और कुशाल का तो पहला उदै का कितना है 1 by 2 और कुशाल का कितना है 1 by 2 क्योंकि कुछ दिया नहीं है कि उनका पुराना sharing ratio कितना था तो हम half-half ही मान के चलेंगे अब क्या हुआ था जब इन दोनों ने किसके admission के समय the sacrifice, गोविन के admission के समय कितना sacrifice के तो नया profit sharing ratio क्या बना था? 3 is to 2 is to 5 तो मैं यहाँ पर क्या करूँगी old profit sharing ratio में से यही formula है न old minus new, तो old profit sharing है 1 by 2 और new है 3 3 by 5 और यहाँ पर 2 by 5, तो चलें इनको minus करिए 5 10, 5 minus 3, मतलब क्या हुआ 2 by 10, वो यहाँ पर 10, 5 minus 2, मतलब 3 by 10, तो क्या हुआ sacrificing ratio कितना हो गया? 2 is to 3, आ गई समझ में? पुराने में से नया minus कर तो पता चल जाएगा कि sacrificing कितना है अब दूसरी क्या बात पोल रहे है new profit sharing बताना है उदय का कुशाल का और गोविन का तो देखो जब हरी का admission हुआ जब हरी का admission हुआ तो वो तीनों ने equally one by three, one by three अपना contribution दिया क्योंकि उसे one tenth of share मिलाता हरी को तो यहाँ पर मैं क्या करूँगी दिखूँगी हरी शियर one by ten अब नाम क्या है जड़ा एक बार मैं नाम देख लूँ उदय सेक्रिफाइज दूसरा है कुशाल सेक्रिफाइज और तीसरे का क्या नाम है गोविन्द गोविन्द सेक्रिफाइज ठीक है कितना किया one by three one by three लिखाए ना उसमें equally वो कितना भाग दिया one by ten one by ten और one by ten दिया ना जब वो आया तो यहाँ पर उन्देने कितना सेक्रिफाइज किया three by thirty मतलब sorry three by thirty नहीं one by thirty one by thirty one by thirty और one by thirty one by thirty इन्होंने इन तीनोंने इतना इतना क्या किया है सेक्रिफाइज किया है समझ में आ गई बात यहां तक कि आप तो नया शेर केसे बना देखो इसी कोस्षिन में पूछा है ना जब उन्होंने सेक्रिफाइज किया है तो यहाँ पर new profit ratio बताना है उदय, कुशाल, गोविन हरी चारों का share बताना है तो जब उन्होंने जो sacrifice करने के बाद नया share कैसे पता चलेगा इसके लिए हमें minus करना पड़ेगा तो चलो हम क्या करेंगे उदय का new share उदय new share कुशाल new share and गोविन new share समझ में आई चलो देखो यहाँ पर उसका पुराना share कितना था 3 by 10 था न, 3 is to 2 is to 5 था, यह तीनों का हरी के आने से पहले question में दिया है, अब मैं उपर नहीं जा रही आपको पढ़ लेना दिया है 3 by 10 था, उसमें से इन्होंने दे कितना दिया 1 by 30 इसको दे दिया उसके बाद कुशाल का था 2 by 10, उसने भी 1 by 30 दे दिया, और इसका था 5 by 10 इसमें भी मैंने 1 by 30 दे दिया अब इनका LCM निकालते हैं, तो यहाँ पर आजाएगा 8 by 30 यहाँ पर आजाएगा 5 by 30 और यहाँ पर आजाएगा 15 by, 14 by कितना है, 1 by 10 दिया था ना उसको अब उसको भी बराबर करना है मुझे, तो 3 उपर, 3 नीचे तो 3 by 30, तो यहाँ पर आप देखें नया शेर, चारो का इन चारो का नया शेर है 8 इस्टू 5 इस्टू 14 इस्टू 3, यह इन चारो का नया शेर आगया देखो, next point पड़ो new profit sharing ratio of उदे, कुशाल and हरी of Govind यहाँ पर एक line लिखी है on 1st April 2014, Govind डाइड and his share is taken by उदे and हरी, मतलब जो उसका share है, सिफ उदे और हरी को मिलेगा, कुशाल को नहीं मिलेगा, तो आपको यह चीज को धियान रखना है कि आप उसका share जब दो तो उसको नहीं दे देना, तो यहाँ पर हम पहले देखेंगे, हमें पता ही उसका share कितना है यह 14 है उसका share, तो यहाँ पर हम उदे acquire from Govind 14 by 30 आधा कौन लेगा, 1 by 2 कौन लेगा, 1 by 2 लेगा उदे, मतलब 14 by 60 उदे लेगा, और हरी acquire from Govind आधा हो लेगा 14 by 30 का 1 by 2 तो वो भी कितना लेगा 14 by 60, ठीके दोनो 14 by 60, 14 by 60 लेगे, तो इनका जो share है उदे, new share उसमें क्या करेंगे, इनका share कितना था 8 divided by 30 plus 14 by 60 ठीके, और उसी तरह से हरी का new share 8, नहीं, उसका कितना था? पहला, दूसरा, तीसरा 3, 3 by 30 plus 14 by 60 LC हम निकालो, तो यहाँ पर आजाएगा 16 plus 14 30 by 60 और यहाँ पर आजाएगा 6 plus 14 means 20 by 60 ठीके, तो यह इसका नया share हो गया, यह इसका नया share हो गया, और कुशाल का कितना है? कुशाल का था 5 by 30 कुशाल share 5 by 30 मुझे इसको इक्वल करना है, तो मैं 2 और 2 का दोनों तरफ इंटू कर दूँगी, तो यहाँ पर आजाएगा 10 10 by 60 तो new share तीनों का 30 20 10 10 कि death होई है, वो 14 मार्च को हुई है, तो यहाँ पर days की हिसाब से निकालना है, तो इसको आप करके देखिएगा, बहुत अच्छा question है, क्योंकि इस type के question और भी बाद में पूछे गए हैं, इसलिए आज के लिए यह आपका question homework है, आज के वीडियो में इतना ही अच्छे लग बाई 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 बाई